शो नहीं हो रहा है यहाँ पर। Good evening to all students, welcome to Exampur. आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं, जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो सभी को नमस्ते, सभी को प्रणाम और जल्दी से सभी स्टूडेंट्स एक बार यहाँ पर आ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ऑडियो और वीडियो बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे रही है तो आप सभी मुझे यहाँ पर कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ऑडियो और वीडियो ठीक है या फिर नहीं है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। और प्यारे स्टूडेंट्स, अगर आप सभी कर रहे हैं दिल्ली पुलिस की तैयारी और साथ में एसएससी जीडी कांस्टेबल की तैयारी और यूपी पुलिस की तैयारी, तो आप सभी के लिए एक बहुत ही शानदार बैच Exampur की तरफ से आया हुआ है। और इस बैच का यहाँ पर नाम है मिशन वर्दी कॉम्बो बैच, जहाँ पर आपको मिलेगी live classes, class PDF, test series, practice question, current affair की जो मैगजीन्स हैं। और ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि आपको करंट अफेयर की मैगजीन यहाँ पर मिल रही है और इसके साथ ही बहुत सारी सुविधाएँ भी और बहुत सारे डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिलेगा। तो अगर आप सभी यहाँ पर प्री बुकिंग करते हैं, यानी कि 16 अक्टूबर तक या उससे पहले अगर आप सभी इस कोर्स के लिए बुकिंग कर देते हैं तो आपको एडिशनली बहुत सारा डिस्काउंट और बहुत सारा यहाँ पर कंटेंट मिलता है। जैसे कि क्या-क्या यहाँ पर कंटेंट मिल सकता है। नंबर फर्स्ट, पहले नंबर पर आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में आपको कुछ फ़ायदा यहाँ पर मिलेगा कि फ्री में तो आपका पहले प्री बुकिंग हो जा रहा है, साथ में आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट परचेसेस टाइम पर मिलेगा ना। नेक्स्ट आपको 15 से भी ज़्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे, 150 से भी ज़्यादा आपको रिकॉर्डेड वीडियोस देखने के लिए मिलेंगी, क्लास की पीडीएफ आपको दिखाई देगी, क्लास के क्वेश्चंस आपको दिखाई देंगे और करंट अफेयर की जो मैगजीन है वह आप लोगों को मिलेगी। क्विज फॉर्मेट में आप लोगों को 30 से भी ज़्यादा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे और सॉल्व पेपर भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेंगे। आप किस तरीके से इसको कर सकते हैं, तो आंसर करना है आपको यहाँ पर कि भाई सबसे पहले तो आप लोगों को प्री बुकिंग करना है, पर उससे पहले भी जो हमारी Exampur की एप्लीकेशन होती है उसको आप सभी डाउनलोड करेंगे। जिन स्टूडेंट्स ने पहले से डाउनलोड किया हुआ है वो सभी स्टूडेंट्स सबसे पहले अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद आप लोग क्या करेंगे, Exampur एप्लीकेशन को ओपन यहाँ पर करना है। इस तरीके से आपने ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर पेड कोर्स दिखाई दे रहा होगा। पेड कोर्स में जाने के बाद आप सभी मिशन वर्दी बैच में जाइएगा और क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पर इसको बुकिंग कर सकते हैं। बुकिंग करने के बाद थोड़ी देर के लिए फ़ोन को बंद कर देना। अगर फ़ोन बंद नहीं कर सकते तो एप्लीकेशन को बंद कर देना थोड़ी देर के लिए, 2-3 मिनट के लिए। और फिर उसके बाद जब आप ओपन करेंगे तो माई कोर्सेज में आप लोगों का यह पीडीएफ आप लोगों को दिखाई देने लगेगा। चलिए, तो स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास की शुरुआत हम लोग यहाँ पर करते हैं। सबसे पहले जो पहला प्रश्न है वह आप लोगों की स्क्रीन पर आ चुका है और जल्दी से आप सभी यहाँ पर आंसर करके बताएंगे कि कौन सा आंसर हमारा यहाँ पर सही बनेगा। नंबर फर्स्ट, सबसे पहले कि भाई द रिवर्स ऑस्मोसिस किस पर लग, दबाव लागू करके एक झिल्ली के माध्यम से उच्च विलेय सांद्रता वाले क्षेत्र से कम विलेय सांद्रता वाले क्षेत्र में विलायक को मजबूर करने की प्रक्रिया है। मजबूर करने की प्रक्रिया है यानी कि गति करने की यहाँ पर प्रक्रिया है, ठीक है। क्या करने की? गति करने की यहाँ पर यह प्रक्रिया होती है। चलिए चलिए इसका आंसर करिए। मैं अभी यहाँ पर एक कमेंट देख रही हूँ कि कुछ बच्चा कह रहा है कि आ, मैडम सुसाइड करने की इच्छा हो रही है और कुछ नहीं बचा, बहुत ही आ, बहुत क्या कह रहे हो, बहुत ही अनमाइंड था। आ, ओके, अभी चीज सबसे पहले बात ना कि जो हमारा जीवन होता है ना, तो सबसे पहले ना मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मुझे यही कहते हैं कि अगर उनके नंबर कम आ गए या किसी एग्जाम में उनकी कट ऑफ सही नहीं पहुंची, या फिर उनको ऐसा फील होता है कई बार कि हम सक्सेस नहीं हो पाए, या फिर कई बार रिलेशनशिप को लेकर के बड़ी प्रॉब्लम में रहते हैं और ऐसा फील होता है कि सुसाइड कर लें। आप सभी स्टूडेंट से मैं यहाँ पर एक ही बात कहना चाहूँगी सभी स्टूडेंट से कि सुसाइड क्या यहाँ पर एक अंतिम मार्ग है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों करना सुसाइड भाई, क्यों करना? देखो नंबर फर्स्ट, जिस तरीके से आप सभी ने हार्ट बीट देखी है, हार्ट बीट कैसी होती है? शाहरुख खान की पिक्चरों में बहुत देखा होगा आप लोगों ने। हार्ट बीट कैसी होती है? बिल्कुल इस तरीके से, है ना, इस तरीके से हार्ट बीट होती है। अगर यह हार्ट बीट सीधी हो जाए तो क्या होगा? मर गया इंसान, यही तो हम कहते हैं ना। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम अपने हार्ट बीट के बारे में बात करें तो हार्ट बीट कैसी है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से जा रही है। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमारी ज़िंदगी है, हमेशा उतार चढ़ाव हमारी ज़िंदगी में होगा। अगर अच्छा दिन है तो बुरा दिन भी आएगा, उसके लिए हमें तैयार रहना है। बुरा दिन है तो हमें यह उम्मीद रखनी है कि अच्छा दिन भी आएगा, है ना। तो इसमें परेशान मत हो, ये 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 बिल्कुल सही चीज़ नहीं है। और आप सभी तो Exampur से पढ़ते हो, आप सभी तो मेरे स्टूडेंट्स हो, इतनी जल्दी कैसे हिम्मत हार सकते हो? इतनी बड़ी बड़ी तकलीफ होती है, उसके लिए आप कहीं ना कहीं तैयार हो रहे हैं, तो कभी भी ऐसा मत करिएगा। और सुसाइड तो मुझे ऐसा लगता है कि कायर लोग करते हैं सुसाइड, ठीक है। आप कायर थोड़ी हो, आप तो बहादुर लोग हो ना। तो अगर आपके नंबर कम है, अगर आपको लग रहा है कि एग्जाम में मेरा सिलेक्शन इस बार नहीं हो पाएगा, तो रिलैक्स, क्या पता इससे भी अच्छे एक किसी एग्जाम में अच्छे पोस्ट में आपका सिलेक्शन हो। बी मतलब कैसे रहना, बी स्ट्रॉन्ग, बी पॉजिटिव, इतना ज़्यादा नहीं, ठीक है। दुख होता है जब हम तैयारी करते हैं तो हमें दुख होता है, ठीक है, लेकिन फिर वो चीज़ें ठीक भी हो जाती हैं, तो परेशान मत हो। चलो अब स्टार्ट करते हैं आगे, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि जब हम रिवर्स ऑस्मोसिस के बारे में बात करते हैं तो जो रिवर्स ऑस्मोसिस है उसका क्या यहाँ पर आंसर आपका बनेगा। चलो जल्दी से इसका आंसर करो। यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए फटाफट से फर्स्ट का। और आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसके रोग अपक्षयी रोगों में शामिल हैं? निम्नलिखित में से किसके रोग अपक्षयी रोगों में यहाँ पर शामिल हैं? चलो जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि disease of which among the following are included in the degenerative disease. अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि यह जो डीजनरेटिव डिजीज होता है इसका क्या मतलब होता है, जो अपक्षयी रोग होता है इसका क्या मतलब होता है। तो एक एज में आने के बाद जब हम बुजुर्ग होने लग जाते हैं तब धीरे-धीरे कर करके हमारे जो अंग होते हैं वह अपनी कार्यात्मक शक्ति को धीरे-धीरे कर करके यहाँ पर क्या कर जाते हैं, खत्म होने लग जाते हैं, ठीक है। धीरे करके डीजनरेशन उसका यहाँ पर हो जाता है और इसी को क्या कहा जाता है, डीजनरेटिव डिजीज, इसी को ही यहाँ पर कहा जाता है। तो अगर हम अपने हृदय के बारे में, जोड़ के बारे में, तंत्रिका तंत्र के बारे में बात करते हैं तो यह आगे जाकर के कैसे रोग बना सकते हैं, डीजनरेटिव डिजीज यह यहाँ पर बना सकते हैं। तो फटाफट से नोट करिए ए ऑप्शन, ठीक है। तो फटाफट से इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग विटामिन ए, विटामिन डी और साथ ही विटामिन बी ट्वेल्व का भंडारण करने का काम यहाँ पर करता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। चलिए जल्दी से इसका आंसर करेंगे। यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए। तो देखिए जब कभी भी हम लोग बात करते हैं विटामिन के बारे में तो जो भी हमारा विटामिन होता है, ठीक है, वह कुछ ऐसे विटामिन होते हैं जो हमारी बॉडी में स्वयं बनते हैं, जैसे कि vitamin D, vitamin B twelve, ठीक है। कुछ ऐसे विटामिन होते हैं जिनको हमें यहाँ पर डेली खाना होता है, ठीक है, और कुछ विटामिन ऐसे होते हैं जो हम कुछ दिन अगर ना भी खाएं तो भी यहाँ पर हमारा काम चल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप नॉर्मली तौर पर देखें तो जो हमारा जो हमारा विटामिन आ, क्या है, ए, विटामिन डी और विटामिन बी वन, ये हमारी बॉडी में ना स्टोर होने का काम करते हैं। कहाँ क्या होते हैं, यहाँ स्टोर होते रहते हैं, संचित यहाँ पर होते रहते हैं। और कहाँ पर होते हैं, लीवर में होते हैं। कहाँ पर होते हैं, यकृत में होते हैं। और इसीलिए जो इसका आंसर यहाँ पर बनेगा वह क्या बनेगा, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही होगा। तो फटाफट से आप इसको नोट करिएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। अच्छा, इससे पहले भी ना कुछ स्पेशल बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताती हूँ कि जब कभी भी हम लोग बात करते हैं विटामिन के बारे में तो जल्दी से मुझे आप लोग यह बताओ कि विटामिन जो होता है यह कैसा न्यूट्रिएंट है, यह कैसा यहाँ पर पोषक तत्व है, ठीक है। पहले नंबर पर सबसे पहली चीज कि अगर आप विटामिन के बारे में बात करते हैं तो यह कैसा है, माइक्रोन्यूट्रिएंट होता है, माइक्रोन्यूट्रिएंट यह होता है। तो आप सभी यहाँ पे लिख सकते हैं कि यह कैसा है, माइक्रोन्यूट्रिएंट यह होता है। हिंदी में अगर हम बात करें तो यह सूक्ष्म पोषक तत्व होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि जब कभी भी आप विटामिन के बारे में बात करो ना, इसकी बहुत कम मात्रा हमारे शरीर को जरूरी होती है, लेकिन वो जो बहुत कम मात्रा है वो भी हमारे लिए सफिशिएंट यहाँ पर होती है। दूसरे नंबर पर अगर आपसे कभी यह पूछा जाए कि जो विटामिन है उसकी खोज किसने यहाँ पर की है, तब आपको आंसर करना है यहाँ पर ल्यूनिन नाम के साइंटिस्ट ने यहाँ पर की है। किसने? लूनिन, लूनिन नाम के साइंटिस्ट ने यहाँ पर इसकी खोज की है। तो फिर आपका दिमाग यह कहेगा कि अगर आप फुंक के बारे में बात कर रहे हैं तो जो फुंक है उन्होंने फिर यहाँ पर क्या किया है, तो आंसर करना कि इन्होंने तो यह शब्द यहाँ पर दिया है, क्वाइंड द टर्म, यानी कि नामकरण करने का काम इन्होंने यहाँ पर किया हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से ना एक शब्द और बहुत ज्यादा यहाँ पर आता है और वो जो शब्द है उसको हम यहाँ पर क्या कहेंगे, आ, विटामिन थ्योरी, विटामिन थ्योरी। तो विटामिन थ्योरी जिसको हम क्या कहते हैं यहाँ पे, विटामिन सिद्धांत, विटामिन सिद्धांत। अब विटामिन सिद्धांत की अगर हम बात करें तो विटामिन सिद्धांत किसने यहाँ पर दिया था, तो आंसर करना है यहाँ पर कि होपकिंस नाम के एक साइंटिस्ट थे, होपकिंस नाम के साइंटिस्ट थे और उनके साथ ही फुंक नाम के साइंटिस्ट थे। इन दोनों ने मिलकर के क्या यहाँ पर दिया था, विटामिन सिद्धांत यहाँ पर दिया था। तो अब दिमाग में एक प्रश्न और आना चाहिए कि अगर आप विटामिन सिद्धांत के बारे में बात करते हैं तो विटामिन सिद्धांत होता क्या है। तो जब कभी भी हम अपने विटामिन को देखें और हमारे शरीर में अगर विटामिन की कमी होगी तो कोई ना कोई एक रोग होगा। तो वही बात कि अगर हमारे शरीर में कोई एक विटामिन की कमी है, उसके बदले में हमारे शरीर में कोई एक रोग हो रहा है और उसी को ही हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, तो आंसर करना है आपको विटामिन थ्योरी, यानी विटामिन सिद्धांत, इसी को ही हम लोग यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के जनक कौन यहाँ पर हैं? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के कौन यहाँ पर जनक हैं? आप सभी को पता है ना फिंगरप्रिंटिंग कैसे होता है कि भाई जो भी हमारे हाथ में मैपिंग होती है या डीएनए होता है उसके माध्यम से आप देखते हो कि जो मर्डरर है या कोई रेपिस्ट है या कोई क्रिमिनल है उसको पहचानने के लिए हम सभी फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग यहाँ पर करते हैं। तो फिंगरप्रिंटिंग के जनक यहाँ पर कौन है? मैम मेरा ग्रुप डी में 80 है, पाँच गलत हैं, पर मुझे पैट की तैयारी करनी चाहिए। हाँ बिल्कुल विष्णु, आप बिल्कुल पैट का एग्जाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे अगर आपके 80 क्वेश्चन सही हैं तो काफी अच्छा आपने स्कोर किया है, लेकिन आप पैट की भी तैयारी अगर करना चाहते हैं तो पैट की तैयारी, पैट का एग्जाम भी आप दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहाँ पर एक बच्चे ने कहा हरगोविंद खुराना, लेकिन यह आंसर तो गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इसका जो सही यहाँ पर आंसर है वह क्या है, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही है। तो फटाफट से नोट करेंगे कि अगर आप यहाँ पर एलेक जेफ्रिस के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने ही किसके बारे में बताया है, फिंगर प्रिंटिंग के बारे में यहाँ पर बताया है। वेरी गुड अंकिता, बहुत बढ़िया। अब अगर हम यहाँ पर बात करते हैं हरगोविंद खुराना के बारे में, जैसे कि काफी बच्चे यहाँ पर कह रहे हैं, तो ध्यान रखना आर्टिफिशियल आरएनए डीएनए के बारे में बात नहीं हो रही। आर्टिफिशियल डीएनए आरएनए या फिर अमाइनो एसिड जीन या लेबोरेटरी में बनाने की बात नहीं हो रही। अगर इस तरह का प्रश्न पूछा जाता तो हरगोविंद खुराना ही सही आंसर होता, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है फिंगर प्रिंटिंग, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के फादर कौन है, तब आपका आंसर क्या होगा यहाँ पर, जेफरी होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन फॉस्फोलिपिड के संश्लेषण में शामिल है? इनमें से कौन सा यहाँ पर फॉस्फोलिपिड के संश्लेषण में शामिल होता है? पहले नंबर पर है माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरे नंबर पर है साइटोप्लाज्म, तीसरे नंबर पर है एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम और सबसे लास्ट में होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। चलो चलिए से इसका आंसर करेंगे। फिफ्थ का कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए? आ, मैम मेरा नब्बे सही है, क्या पैट की प्रिपरेशन करना चाहिए? पप्पू कुमार बिल्कुल करना चाहिए, ठीक है। जितने भी एग्जाम्स आप लोगों के यहाँ पर आ रहे हैं उन सभी एग्जाम्स की आप तैयारी करिए और पढ़ाई करिए। बाकी अगर आप लोगों का 80, 85 इस तरीके की स्कोरिंग है तो बहुत अच्छा स्कोर आपने किया है, ओके, अगर इतने आपने क्वेश्चन सही किए हैं तो। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं और जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएँगे। बताइए फटाफट से इसका आंसर करिएगा। इसका जो सही यहाँ पर आंसर बनेगा वह है डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। अब सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर कुछ बातें समझना है कि अगर हम बात कर रहे हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के बारे में तो यह है क्या? हिंदी में इसे कहा जाता है अंतः प्रद्रव्यी जालिका, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो यह है क्या, क्या है ये? सबसे पहले तो इसको हम यहाँ पर देखेंगे। तो देखिए अगर आप किसी भी कोशिका को देखते हैं तो कोशिका के बीच बीचों बीच आपको न्यूक्लियस यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। और जो न्यूक्लियस होता है उसके चारों तरफ आपको इस तरीके से कुछ संरचना यहाँ पर दिखाई देती है। इस तरीके से कुछ संरचना आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देती है और इसी को हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है ढांचा बनाना, यानी फ्रेमवर्क बनाना कि कोई भी अगर कोशिका है उसका जो फ्रेमवर्क है उसमें आप क्या देखेंगे यहाँ पर कि यह इंपॉर्टेंट है। एक ढांचा बनाने के लिए, एक फ्रेमवर्क बनाने के लिए यह यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। दूसरे नंबर पर अगर आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में बात करते हैं तो यह कितने होंगे? दो प्रकार के यहाँ पर होते हैं। ये सभी एग्जाम्स के लिए यूजफुल है। यहाँ पर हम मैंने RRB ALP वगैरह लिखा है, कांस्टेबल लिखा है, एसआई लिखा है, लेकिन ध्यान रखना ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यह जरूरी है, चाहे आप पैट की तैयारी ही क्यों ना कर रहे हो, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। अब यह दो प्रकार के यहाँ पर हो सकते हैं। पहला जो होता है उसे हम कहते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ई आर से मैं यहाँ पे क्या कह रही हूँ, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, चिकनी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि खुरदुरा। कैसा? खुरदुरा अंतःप्रद्रव्यी जालिका या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या अंतर है दोनों में? दोनों में अंतर की अगर हम बात करें तो जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वहां पर आप क्या देखोगे कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की जो आउटर मेम्ब्रेन है, बाहर के ओर जो आवरण है, उसमें कुछ ग्रेन्यूल्स, कुछ कण यहाँ पर चिपके हुए होते हैं। और इस कण की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो ये जो कण होता है यह क्या है? तो आंसर करना कि यह तो राइबोसोम है। क्या है यह? तो लिख लीजिए यहाँ पर, यह तो राइबोसोम है। अब अगर आप राइबोसोम के बारे में पढ़े हो तो आप सभी को पता है कि जो राइबोसोम होता है वह क्या करता है, प्रोटीन बनाने का काम यहाँ पर करता है, है ना। तो यहाँ पर अगर कब-, जो कभी भी फंक्शन आपसे यह पूछा जाए कि भाई फंक्शन बताइए कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और, अ, अ, जो, अ, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसमें क्या अंतर है, तो भाई चारों तरफ जहां पर ग्रेन्यूल चिपके हुए हैं, आवरण यहाँ पर दिखाई दे रहा है, खुरदुरा दिखाई दे रहा है, तो वह क्या हो गया, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और कुछ ऐसे हैं जो स्मूथ है, जिनके बाहर की तरफ किसी भी तरह का कोई भी ग्रेन्यूल, कोई भी कण यहाँ पर नहीं चिपका हुआ है, और उसे हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यहाँ पर हम कह रहे हैं, ठीक है। अब ये यहाँ पर क्या बनाने का काम करता होगा, ये भी तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो लिखिए, ये करता है यहाँ पर synthesis of lipids, synthesis of lipids. Hindi में अगर हम बात करें तो लिपिड का संश्लेषण यह यहाँ पर करता है। इस चीज को आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और राइबोसोम अगर यहाँ है तो प्रोटीन बनाने का काम यह यहाँ पर कर ही रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वह क्या काम कर रहा होगा यहाँ पर, तो लिखना सिंथेसिस ऑफ protein, synthesis of protein यानी कि प्रोटीन का संश्लेषण, प्रोटीन का निर्माण, प्रोटीन का संश्लेषण करने का काम यह यहाँ पर कर रहा होगा। ठीक है, तो फटाफट से इसको नोट करो जिन बच्चों को नहीं पता था। ठीक है, ठीक है कृष्णा, ओके, सभी बच्चों को थैंक यू। चलो क्लियर है बच्चों यहाँ तक? ठीक, तो यहाँ पर लिपिड, तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जा रहा है कि फॉस्फोलिपिड लिखा हुआ है ना, लिपिड, तो लिपिड की अगर हम यहाँ पर बात करें तो लिपिड लिखा हुआ है तो साफ समझ आ रहा है कि जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वही इसको बनाने का काम यहाँ पर कर रहा होगा। क्लियर है? चलो अब यहाँ पर ही ना एक चीज और मैं आपको बताती हूँ कि एक्चुअली में जब हम फॉस्फोलिपिड के बारे में बात करते हैं तो बन, बना कौन रहा है? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लेकिन यह शो कहाँ पर हो रहा होगा? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी प्लाज्मा झिल्ली को बनाने के लिए यह काम यहाँ पर कर रहा होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका आता है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया की अगर हम बात करते हैं तो यह सेलुलर रिस्पायरेशन यानी कि कोशिकीय श्वसन करता है, और इसके साथ आपको ध्यान में रखना है कि इसको power house of the cell यानी किसी भी कोशिका का ऊर्जा घर इसको यहाँ पर कहा जाता है। अगर हम साइटोप्लाज्म के बारे में बात करते हैं तो साइटोप्लाज्म को हम कोशिका द्रव्य यहाँ पर कहते हैं। तो किसी भी कोशिका के अंदर जेली के समान कुछ द्रव्य पाया जा रहा है, जेली की तरह, उसी को हम क्या कहेंगे? साइटोप्लाज्म। और इसी में ही जो सारे सेल ऑर्गेनेल है, जो दूसरे कोशिकांग होते हैं, वो इसी में ही पाए जाते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ध्यान में रखना कि जब कभी भी हम किसी भी सेल ऑर्गेनेल यानी किसी भी कोशिकांग के बारे में बात करते हैं तो सभी ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन करते हैं। लेकिन अगर आप किसके बारे में, साइटोप्लाज्म के बारे में बात करेंगे तो यह अवायवीय श्वसन करता है, यानी ऑक्सीजन नहीं है फिर भी यह श्वसन करने का काम यहाँ पर करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बनता है यहाँ पर कि conifers can tolerate extreme environment because of. अगर आप कोनिफर्स के बारे में बात करें तो वह किसकी वजह से अत्यधिक गंभीर और खतरनाक जो वातावरण है उसको भी आसानी से यहाँ पर ग्रहण कर सकता है, सहन कर सकता है। चलिए जल्दी से इसका आंसर करिएगा, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए, फटाफट से इसका आंसर करिएगा यहाँ पर। मैम सेल का पावर हाउस किसे कहा जाता है? मोहन, यह अभी तो बताया जस्ट, माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। अब इसका जो सही यहाँ पर आंसर बनेगा वह क्या है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कोनिफर्स का मतलब यहाँ पर क्या होता है। तो आप लोगों ने देखा है शंकुधारी वन, कैसे? शंकुधारी वन, इन्हीं को क्या कहा जाता है? कोनिफर्स यहाँ पर कहा जाता है। और जो भी कोनिफर्स होते हैं उनको और हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं? अनावृत बीजी, अनावृत बीजी, पेड़ पौधे इनको यहाँ पर कहा जा सकता है, या फिर इसी को हम नग्न बीजी भी यहाँ पर कहते हैं। इंग्लिश की अगर हम बात करें तो इन्हें हम जिम्नोस्पर्म्स के नाम से यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखो तो जहाँ पर ठंडी बहुत ज्यादा होती है वहाँ पर भी यह आसानी से रह सकते हैं। क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट, किसकी वजह से यह ऐसे रह सकते हैं? तो आंसर करना है यहाँ पर इनके पास थिक क्यूटिकल होता है, यानी कि इनकी छालों की अगर हम बात करें या इनके तने की अगर हम यहाँ पर बात करें, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे कि मोटी छल्ली आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। क्लियर है? चलो, यहाँ पे एक बच्चा एक दूसरी लड़की से नंबर मांग रहा है। बेटा ये चिट चैट चल रहा है यहाँ पे आपका, हम्म, पढ़ाई कर लो थोड़ा सा, फालतू के नंबर वंबर, और जितनी भी गर्ल्स हैं ध्यान रखो इस बात को, किसी को कोई नंबर नहीं देना है अपना कॉन्टैक्ट नंबर, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आता है नाइट्रिफिकेशन प्रक्रिया में कौन से जीवाणु यहाँ पर सहायक होते हैं। चलिए जल्दी से इसका आंसर करिएगा फटाफट से कि अगर हम यहाँ पर नाइट्रिफिकेशन के बारे में बात करते हैं तो जो भी यहाँ पर नाइट्रिफिकेशन है उसमें कौन सी ऐसी बैक्टीरिया है जो यहाँ पर सहायता करती है। चलो जल्दी से इसका आंसर करिएगा, फटाफट से इसका आंसर करिए। अब देखिए नाइट्रिफिकेशन का क्या यहाँ पर मतलब होता है, जिसको हम कहते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन करना। बच्चों बातें नहीं, पढ़ाई पे ध्यान दो। चलो तो अब हम यहाँ पर बात करेंगे नेक्स्ट कि नाइट्रिफिकेशन जो प्रक्रिया है उसमें कौन से जीवाणु यहाँ पर काम करता है। पहले यहाँ पर एसिटोबैक्टर, नाइट्रोकोकोकस, फिर आपका आ जाता है यहाँ पर, अ, कैम्पिलोबैक्टर और फिर आपका आ जाता है एक्टिनोमाइसिटीज। चलिए जल्दी से इसका आंसर करिए, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताओ, फटाफट से इसका आंसर करो। इसका जो सही यहाँ पर आंसर बनेगा वह क्या है आपका, तो फटाफट से नोट करिएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है, नाइट्रोकोकोकस। ठीक है, तो नाइट्रो मतलब नाइट्रोजन को क्या करने वाली यहाँ पर नाइट्रिफिकेशन करने वाली कौन सी बैक्टीरिया है यहाँ पर, नाइट्रोकोकोकस। अब यहाँ से मुझे ध्यान में आया कि कोकस का क्या यहाँ पर मतलब होता है, ये भी कई बार प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तो जब कभी भी आप बैक्टीरिया के बारे में बात करते हैं तो जो बैक्टीरिया का नाम है यानी कि जो जीवाणु का नाम है वह उसके शेप के आधार पर भी अलग-अलग यहाँ पर हो सकता है। जैसे कि नंबर फर्स्ट, अगर यहाँ पर लिखा हुआ है कोकस, जैसे अभी हमने पढ़ा यह लिखा हुआ होता है कोकाई, जिसको हम कह रहे हैं कि भाई गोलाकार आकृति की कोई यहाँ पर है, तो अगर कोई बैक्टीरिया यहाँ पर गोलाकार आकृति की है यानी कि गोल है, राउंडेड है, तो उसको हम क्या कहते हैं यहाँ पर? कोकाई कहते हैं। अगर कोई बैक्टीरिया इस तरीके से रॉड शेप की है तो उसके लिए हम क्या शब्द यहाँ पर यूज करते हैं? बैसिलस शब्द का हम यूज करते हैं। ठीक है, तो कब करते हैं? जब कोई बैक्टीरिया यहाँ पर कैसी है, छड़ आकृति की, यानी रॉड शेप की यहाँ पर होती है। ठीक है, इसी तरीके से नेक्स्ट जो यहाँ पर पॉइंट आता है, अब देखो मनरूप नायक आ गए, ये जितने भी बच्चे फालतू की बकवास कर रहे हैं सबको ब्लॉक कर दिया जाएगा अभी दो मिनट में। ठीक है, दो मिनट नहीं लगेगा ब्लॉक करते हुए। लड़कियों के नंबर चाहिए इसीलिए आते हो तुम क्लास में, है? अपना नंबर छोड़ दो यहाँ पर, फिर विवेक सर से कॉल करवाते हैं तुम्हारे माता पिता को, परेशान मत हो। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर आता है विब्रियो। नेक्स्ट जो शब्द यहाँ पर आता है वो है विब्रियो। और विब्रियो की अगर हम बात करते हैं तो कोमा की शेप का, जैसे कोमा होता है ना, यानी कि अर्धविराम, तो अगर कोई बैक्टीरिया अर्धविराम के आकृति का यहाँ पर दिखाई देता है तो उसको क्या यहाँ पर कहा जाता है? तब आंसर करना, उसको हम विब्रियो यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका यहाँ पर पॉइंट आता है वो है स्पाइरा या स्पाइरल। तो स्पाइरल हम किस तरह के बैक्टीरिया को कहते हैं? जो कुछ आपको इस शेप की यहाँ पर दिखाई देती है, यानी अगर वह सर्पिल आकृति या स्प्रिंग की तरह यहाँ पर दिखाई दे तो उसको क्या कहा जाता है? स्पाइरल उसको यहाँ पर कहा जाता है। तो कई बार आपसे पूछा जाता है कि भाई बेसिलस, कोकस, विब्रियो और साथ में स्पाइरल, ये जो शेप होते हैं इनके आधार पर बैक्टीरिया के क्या-क्या नाम होते हैं, ये भी आपसे कई बार यहाँ पर पूछा जाता है। ठीक है, और जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं, अगर यह क्लास आपको अच्छी लग रही है तो सभी बच्चे एक बार जल्दी से इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है, और शेयर कर दीजिएगा। और डेली क्लास में आना है आपको शाम को चार बजे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समूह का उपयोग रोग संबंधी कवक का प्रतिनिधित्व करने के लिए किया जाता है? Which of the following group is used to the represent disease related to fungi? चलो जल्दी से इसका आंसर करो। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो इनमें से कौन सा ऐसा समूह है जो कि फंजाई यानी कि कवक को दर्शा रही है और उस स्टेटमेंट को या उस, उस चीज को दर्शा रही है कि वो सभी के सभी यहाँ पर रोग भी पैदा कर सकते हैं। तो नंबर फर्स्ट पेनिसिलियम, दूसरा है यहाँ पर ट्रोफ्लेट मशरूम एंड मोरल्स, फिर है स्मट्स, रस्ट और मो-, मोल्ड्स, या फिर उपरोक्त में से सभी। चलो जल्दी से इसका आंसर करो। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो मेन जो हमें फोकस करना है वो रोग, यानी ऐसे फंजाई, ऐसे कवक जो क्या कर रहे हैं, डिजीज यहाँ पर दे रहे हैं। तो अगर हम बात करते हैं पेनिसिलियम के बारे में तो इससे तो पेनिसिलिन बनता है, और अगर इससे यहाँ पर पेनिसिलिन बनता है, ठीक है रसगुल्ला जी ओके, अगर इससे पेनिसिलिन बनता है तो ये तो फायदेमंद है ना, क्योंकि पेनिसिलिन क्या है, एंटीबायोटिक है, ठीक है, एंटीबायोटिक है, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। और इसका जो सही आंसर बनेगा वह क्या होगा, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही होगा। स्मट, रस्ट, मोल्ड्स, ये सभी जो फंजाई होते हैं यह पेड़ पौधों को रोग पैदा करने का काम यहाँ पर करते हैं। अब काफी बच्चे कह रहे हैं उपरोक्त में से सभी, बिल्कुल गलत बेटा। मैं हमेशा बताती हूँ कि जब हम छोटे थे ना, मतलब अभी भी एक टॉफी आती है जिसका नाम है एल्पेनलीबे, उसका एक एड आता था, जी ललचाए रहा ना जाए, है ना। तो ये जो ऑल द अबव दिया हुआ होता है ना, उपरोक्त में से सभी, ये बिल्कुल उसी टॉफी की तरह है, लेकिन आप लोगों को इसे क्लिक नहीं करना, सही नहीं करना है। पहले हमें और दूसरे ऑप्शंस भी तो देखने हैं, नहीं तो ये क्या करेगा, गड़बड़ी करेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। आ, आप निम्नलिखित में से किस समूह में एक ऐसा पौधा रखेंगे जो बीजाणु और भ्रूण पैदा करता है लेकिन उसमें बीज और संवहनी ऊतक की यहाँ पर कमी होती है? अब इस प्रश्न को जब आप यहाँ पर पढ़ोगे ना तो ऐसा लगेगा कि हम क्या ही पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले इस प्रश्न को हम यहाँ पर समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर प्लांट किंगडम के बारे में। तो जो भी हमारा प्लांट किंगडम होता है, यानी जो भी हमारा यहाँ पर पादप जगत होता है, उसकी अगर हम बात करें तो जितने भी पेड़ पौधे हैं वो सभी पादप जगत में रखे जाते हैं, ठीक है, क्लियर है, ओके, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं पादप जगत के बारे में, तो जो ये पादप जगत होता है यह क्या है, यहाँ पर दो तरीके से बांट करके उसको यहाँ पर पढ़ा जाता है। सबसे पहले आता है यहाँ पर एक आपका क्रिप्टोगैमी, क्रिप्टोगैमी, और दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर फेनेरोगैमी। चलिए इसको नोट कर लीजिए, जो बच्चे नए हैं फटाफट से इसको नोट करिए, क्रिप्टोगैमी। और दूसरा क्या होता है यहाँ पर, फेनेरोगैमी। अब इन दोनों की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि क्रिप्टोगैमी और फेनेरोगैमी ये क्या होते हैं। तो इस तरह के पेड़ पौधे जिनमें कभी भी सीड यानी कि बीज नहीं बनते, उस तरह के पेड़ पौधों को हम कहाँ पर रखते हैं, क्रिप्टोगैमी में रखते हैं। और कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिनकी अगर हम बात करें कि उनमें सीड यहाँ पर बन रहे हैं, यानी कि बीज यहाँ पर बनते हैं, उनको क्या कहा जाता है, फेनेरोगैम्स यहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, तो दोनों में आपको अंतर यहाँ पर पता चल गया। ठीक है, अब यहाँ पर अगर बीज बन रहे हैं तो इसीलिए फेनेरोगैम्स को कई बार हम क्या कह देते हैं, स्पर्मेटोगैम्स फाइटा के नाम से भी हम यहाँ पर जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? स्पर्म मेटोफाइटा के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो फाइटा जहां पर शब्द है उसका क्या मतलब है? तो आंसर करना कि फाइटा मतलब होता है पेड़ पौधे, ठीक है। और स्पर्मो का क्या मतलब होता है? तो हम जब भी स्पर्म सुनते हैं ना तो हमें यह लगता है कि स्पर्म का मतलब है यहाँ पर शुक्राणु, लेकिन स्पर्म का जो सही मतलब है वो है यहाँ पर बीज। क्या होता है यहाँ पर? बीज, ठीक है। तो इस चीज को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे कि ठीक है, अगर आप क्रिप्टोगैम्स के बारे में बात करें तो इसमें बीज नहीं होते, और अगर हम फेनेरोगैम्स यानी कि स्पर्मेटोफाइटा के बारे में बात कर रहे हैं तो इसमें बीज यहाँ पर पाए जाते हैं। क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं कि अगर आप सभी क्रिप्टो गेम्स के बारे में बात करेंगे तो इसमें कौन-कौन से पेड़ पौधे यहाँ पर आते हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम पढ़ते हैं एल्गी यानी कि शैवाल, ठीक है। दूसरे नंबर पर हम पढ़ते हैं यहाँ पर ब्रायोफाइटा। क्या पढ़ते हैं? ब्रायोफाइटा। और तीसरे नंबर पर हम पढ़ते हैं टेरिडोफाइटा। तो इसको फटाफट से आप लोग नोट कर लीजिए। तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि जब कभी भी हम क्रिप्टोगैमी के बारे में बात करें तो पहला आता है शैवाल और दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर ब्रायोफाइटा और फिर यहाँ पर आ जाता है क्या? टेरिडोफाइटा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप नॉर्मली तौर पर देखें तो ये तीनों ही मिलकर के क्या बना रहे हैं यहाँ पर, ये तीनों किसके अंतर्गत आते हैं? क्रिप्टोगैमी के अंदर यहाँ पर आते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप स्पर्मेटोफाइटा के बारे में बात करो तो इसके अंदर आते हैं कौन? तो आंसर करना, सबसे पहले तो आता है जिम्नोस्पर्म्स और दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर एंजियोस्पर्म्स, ठीक है। और हिंदी में इसका अलग से और क्या नाम होता है, तो इसको हम कहते हैं अनावृत बीजी। क्या कह रहे हैं इसको हम? अनावृत बीजी। और इसको क्या कहते हैं हम? आवृत बीजी। क्या कह रहे हैं? आवृत बीजी। अब एक एक करके हम इसको यहाँ पर समझते हैं। तो जो हमारे क्रिप्टोगैम्स हैं, अगर उसके बारे में हम यहाँ पर बात करें तो जो क्रिप्टोगैम्स होते हैं वह ऐसे हैं जिनमें बीज नहीं बनते। और अगर आप बात कर रहे हो एल्गी, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा के बारे में तो इसमें बीज नहीं बनते हैं। और यहाँ पर आप एक बात और नोटिस करना कि जो जाइलम और फ्लोएम होता है, जाइलम बहुत ही स्पेशल एक टिश्यू है, एक ऊतक है जो कि पानी का परिवहन करता है। फ्लोएम की अगर हम बात करते हैं तो जो फ्लोएम है, ठीक है, वह क्या काम करेगा यहाँ पर, तो बताना कि जो फ्लोएम होता है वह क्या काम करता है। एक बच्चा कह रहा है यहाँ पर कि मैम एल्गी नहीं होता है। दीपक, मैं आपको सिखा रही हूँ ना, आप मुझसे सीखो, ठीक है। दीपक कुमार पंडित, आप मुझे मत सिखाओ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। एग्जाम में यही सब बेवकूफी करके आओगे फिर सिलेक्शन नहीं होगा। तो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप पढ़िए।
तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, इन तीनों के बारे में अगर हम बात करें तो यह तीनों के तीनों यहाँ पर क्या कहलाएगा? तो आंसर आप लोगों को करना है कि ये तीनों के तीनों आपके किसके अंतर्गत रखे जाते हैं? क्रिप्टोफाइटा के अंदर या क्रिप्टोगैम्स के अंदर यहाँ पर रखे जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पॉइंट आपका आता है कि जो मैं आपको समझाई थी जाइलम और फ्लोएम, वो यहाँ पर नहीं होते। जाइलम और फ्लोएम कहाँ पर होते हैं? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में यहाँ पर होते हैं। और अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि भाई जाइलम और फ्लोएम का जो बनना है, जो शुरुआत है, बन रहा है, जहाँ पर बनना शुरू होगा, वो कहाँ से शुरू होता है? टेरिडोफाइटा से यहाँ पर बनना शुरू होता है। अगर आप शैवाल और ब्रायोफाइटा के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर कभी भी आप देखोगे, कभी भी यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम नहीं होगा। तो इन तीनों की अगर हम बात करें तो इन तीनों में यहाँ पर अगर टेरिडोफाइटा को देखें तो टेरिडोफाइटा से ही यहाँ पर आप देखो, एक लड़का कह रहा है थैलोफाइटा होता है मैडम। दीपक कुमार पंडित, आप मुझे सिखाओगे यहाँ पर? थैलोफाइटा जो है उसके अंदर फंजाई भी आते हैं, कवक भी आते हैं। क्या आपने कभी पढ़ा है कि कवक पादप जगत के अंतर्गत आता है? नहीं पढ़ा। यहाँ पे ये बच्चे वही हैं जो मुझसे पढ़ करके मुझे ही पढ़ा रहे हैं। बच्चे, मैं फिर से आपको एक बात कह दूं कि थैलोफाइटा के अंतर्गत कवक भी आता है। मैं यहाँ पे क्या पढ़ा रही हूँ? पादप जगत। तो ये जो ये जो बच्चे हैं ना, ये मुझ मुझसे ही पढ़ रहे हैं और मुझे ही पढ़ा रहे हैं। अब मैं इन्हें क्या कहूं? अब बताइए मैं क्या कहूं ऐसे बच्चों को? अब मैं जब कह रही हूं कि पढ़ लो बेटा, पढ़ लो जैसा पढ़ाया जा रहा है, थैलोफाइटा जो है वो अभी यहाँ पर नहीं लिखा जाएगा क्योंकि प्लांट किंगडम के बारे में बात हो रही है। थैलोफाइटा कब लिखा जाता है? जब हम पूरे कवक को गिन करके यहाँ पर लिखते हैं, क्योंकि कवक की अगर आप बात करो, शैवाल की अगर आप बात करो और आप लाइकेन की बात करो तो उन तीनों को मिला करके हम थैलोफाइटा कहते हैं। तो क्या मैं यहाँ पे लाइकेन लिखवा रही हूँ कहीं पे, या कहीं कवक लिखवाया मैंने? ये बन रहे हैं, ये सच में बन रहे हैं, महाराज बन रहे हैं ये। आ जाओ यहीं खड़े होके पढ़ा लो फिर आप भी। हद है, मतलब इससे पहले मैंने ही पढ़ाया है थैलोफाइटा, किसी और ने नहीं पढ़ाया, फिर भी ये हमें सिखा रहे हैं यहाँ पे आके। पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, ठीक है, जो समझाया जा रहा है। यहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है? पादप जगत के बारे में बात हो रही है। चलिए अब नेक्स्ट, वाह क्या बात है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। अब इन दोनों की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो इसका क्या यहाँ पर मतलब है? सबसे पहले हम समझेंगे जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म की अगर हम बात करते हैं तो देखो यहाँ पे लिखा है जिम्नो, यहाँ पे लिखा है स्पर्म। जिम्नो का मतलब होता है नेकेड, नग्न अवस्था, ठीक है। तो इसका यहाँ पर हम देखेंगे पॉइंट कि जो भी यहाँ पर बीज होगा, अगर उसके ऊपर किसी तरीके का कोई भी आवरण नहीं है तो उसको क्या कहा जाएगा यहाँ पर? जिम्नोस्पर्म यहाँ पर कहा जाएगा। अनावृत बीजी को यहाँ पर कहा जाएगा, और इसीलिए अनावृत बीजी को कई बार हम नग्न बीजी भी कह देते हैं हिंदी में, ठीक है।
फिर हम बात करते हैं दूसरे नंबर पर कि कई बार ऐसा होता है कि जो बीज होता है, बीज के ऊपर एक आवरण होता है। अगर बीज किसी आवरण के ऊपर है तो उसको क्या कहा जाता है यहाँ पर? एंजियोस्पर्म यहाँ पर कहा जाता है, आवृत बीजी कहा जाता है। और अगर आप एंजियोस्पर्म के बारे में बात करते हो तो यह सबसे विकसित होता है, सबसे ज्यादा विकसित यह होता है, सबसे वेल डेवलप्ड यह होता है। और अगर आप जितने भी प्लांट्स के बारे में बात करेंगे, इन सभी की अगर आप बात कर रहे हो तो सबसे ज्यादा इस धरती पर पाए जाने वाले पौधे कौन से हैं? तो आंसर करना एंजियोस्पर्म यानी आवृत बीजी है। और इनका एक विशेष लक्षण होता है, क्या होता है? जैसे कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि यह पुष्प उगाते हैं, ठीक है, यह फ्लावर्स उगाते हैं, पुष्प यहाँ पर उगाते हैं, तो इसको पुष्पधारी पौधे भी यहाँ पर कहते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं छोटा सा आप कि इसे हम फ्लावरिंग प्लांट्स यानी पुष्पधारी पौधे भी यहाँ पर कह सकते हैं। क्लियर है, समझ आ गया यहाँ पर? चलिए, तो यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि ऐसा जो कि पौधा जो बीजाणु बनाता है और भ्रूण पैदा करता है, लेकिन बीज और संवहनी ऊतक की यहाँ पर कमी होती है। अब एक चीज और मैं आपको बताऊं, यहाँ पर एक स्पेशल बात कि यहाँ पर मैंने आपको बताया कि बीज नहीं बनते, है ना। यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया कि बीज नहीं बनते, लेकिन प्रजनन करने के लिए कुछ ना कुछ तो आपको यहाँ पर देखना होगा ना कि प्रजनन करने के लिए कुछ ना कुछ तो यहाँ पर होना चाहिए ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब इनके पास सीड नहीं होता, जब इनके पास बीज नहीं होता, तो फिर ये प्रजनन किससे करते होंगे? तो लिखिए कि यह स्पोर्स से, यानी कि बीजांड से यह अपना प्रजनन यहाँ पर करते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है, ओके, लो भाई स्क्रीनशॉट जल्दी से यहाँ पर फटाफट से। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट, अब जल्दी से इसका आंसर करिएगा यहाँ पर नाइन्थ का कौन सा आंसर आपका यहाँ पर सही बनना चाहिए, बताइए। अब आंसर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या आ गया कि plant that produce spores and embryo but lack seed और वेस्कुलर टिश्यूज नहीं होते हैं। तो जाइलम और फ्लोएम को क्या कहा जाता है? वेस्कुलर टिश्यूज कहा जाता है। और यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि मैंने आपको बताया कि इन दोनों में तो जाइलम और फ्लोएम भी नहीं पाया जाता, पर यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा सा बनना शुरू हो जाता है और इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस स्थान को लीवर वॉल्ट की सोने की खान यहाँ पर कहा जाता है? चलो जल्दी से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही हो गया, बताइए फटाफट से।
मैं ऑफलाइन क्लास करता हूँ। बहुत अच्छी बात है बच्चा, लेकिन आप लोग मेरे से ही पढ़ते हो, फिर यहाँ पे आके मेरे को ही उल्टा सीधा कहते हो, तो मुझे ये बात थोड़ी अच्छी नहीं लगती है। आपको पढ़ाया जा रहा है तो मैं गलत थोड़ी पढ़ाऊँगी यहाँ पे खड़े होके आपको। चलिए अब जल्दी से इसका आंसर करिए, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए? बिल्कुल सही बात है, वेस्टर्न हिमालय, वेरी गुड, पश्चिमी हिमालय। ठीक है, तो अगर आप लीवर वॉल्ट के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात आती है कि लीवर वॉल्ट क्या है। ठीक है, लीवर वॉल्ट होता क्या है? तो ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा की अगर हम बात करते हैं तो लीवर वॉल्ट, मोसेस, इन सभी की अगर आप बात करो तो ये सभी आप देखेंगे कि जो पश्चिमी हिमालय होता है, जो वेस्टर्न हिमालय है, वहाँ पर यह ज्यादातर उगता हुआ दिखाई देता है। ठीक है, क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर शैवाल कोशिका भित्ति निम्नलिखित में से किससे यहाँ पर बनी हुई होती है? यानी कि एल्गल सेल वॉल है वह किसकी यहाँ पर बनी हुई होती है? शैवाल की कोशिका भित्ति किससे यहाँ पर बनी हुई होती है? चलो जल्दी से इसका आंसर करो फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए। अब शैवाल की अगर हम बात करें तो शैवाल क्या है? यह भी एक तरह का प्लांट है। जैसे मैंने आपको बताया ना, यहाँ पर समझाया था अभी तुरंत ही कि जो शैवाल होता है, शैवाल क्या है? सबसे सरलतम पौधा होता है। तो अगर आप शैवाल के बारे में बात करें तो यह किससे बना होगा? इसके सेल वॉल। तो प्लांट की जो सेल वॉल होती है वह किससे बनी हुई होती है? सेलुलोज की बनी हुई होती है। किसकी बनी हुई है? सेलुलोज की बनी हुई होती है। तो इसीलिए जो एल्गी होगी उसकी भी जो सेल वॉल होगी वह किसकी बनी हुई होगी? सेलुलोज की ही तो बनी हुई होगी। ठीक है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर सबका सही है। वेरी गुड। अब यहाँ पर बात आती है कि अगर मैं फंजाई के बारे में, कवक के बारे में बात करूँ तो जो कवक की सेल वॉल है वह किसकी बनी हुई होगी? तो आंसर करना कि काइटिन की बनी हुई होती है। किसकी बनी हुई है? काइटिन की यह बनी हुई होती है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान यहाँ पर रखिएगा। क्लियर है? और अगर आपसे पूछा जाए कि क्या बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होती है, तो आंसर करना जी हाँ, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होती है। और बैक्टीरिया की जो सेल वॉल है वह किसकी बनी हुई है? तो आप क्या आंसर करेंगे यहाँ पर कि वह तो ग्लाइकोपेप्टोन की बनी हुई होती है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। किस पौधे के ऊतक में विभाजन द्वारा तेजी से बढ़ने की क्षमता यहाँ पर देखने के लिए मिलती है? चलिए चलिए इसका आंसर करिएगा, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होगा? तो अगर कोई भी प्लांट कोशिका है जिसमें बहुत ज्यादा कोशिका विभाजन की क्षमता देखने के लिए मिल रही है, जो बार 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 बहुत ज्यादा कोशिका विभाजन कर रही है, उसको क्या कहा जाता है? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू उसको यहाँ पर कहा जाता है। और इसीलिए जो आंसर यहाँ पर बनेगा वह क्या है? ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो जो मेरिस्टेमेटिक ऊतक होते हैं वो कैसे होते हैं? यहाँ पर अलग-अलग तरीके से तीन प्रकार के यहाँ पर होते हैं। सबसे पहले जो होगा वह क्या है यहाँ पर पहले नंबर पर, वो होता है एपिकल मेरिस्टेम।
एपिकल मेरिस्टेम यानी एपिकल मतलब जिसको आप कह सकते हो यहाँ पर अक्षीय, अक्षीय मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर कोई भी यहाँ पर पौधा है, ठीक है, तो वह यहाँ पर और यहाँ पर जो टिश्यूज पाए जाते हैं उनको एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज कहा जाता है, जो हाइट बढ़ा रहे हैं, लंबाई बढ़ा रहे हैं। जड़ की भी बात कर सकते हैं और तने की भी बात यहाँ पर कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पर लेटरल यानी कि पार्श्व, ठीक है। पार्श्व का क्या मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए कि कोई भी तना है तो उसमें से कोई ब्रांच भी तो निकलेगी, तो कोई अगर ब्रांच निकल रही है तो इस वाले हिस्से में या फिर यहाँ से भी रूट का कुछ हिस्सा निकलेगा तो इस वाले हिस्से में क्या पाया जाएगा, लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यहाँ पर पाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि अगर कोई पत्ती है इस तरीके से, कोई पुष्प है इस तरीके से, या फिर कोई फल है इस तरीके से, तो अब ये भी तो निकलेंगे, तो इनको क्या कहा जाता है, जहां से यह निकलते हैं वहां पर कौन सा टिश्यू होगा, तो लिखना है यहाँ पर इंटर कैलरी, इंटर कैलरी आप देखेंगे, ठीक है। तो इंटर कैलरी इसको यहाँ पर कहा जाता है। तो इस तरीके से आपको याद रखना पड़ेगा। अभी यहाँ पर कि the dioecious flowering plant prevent, जो द्विअंगी पुष्पन पौधा होता है वह किसको यहाँ पर रोकता है। चलो जल्दी से इसका आंसर करेंगे फटाफट से। कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए तेरहवें का, बताइए फटाफट से इसका आंसर करिएगा। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होगा बताओ फटाफट से। तो अगर यहाँ पर हम डाइशियस फ्लावर के बारे में बात करते हैं, द्विअंगी यानी कि यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है, कल आपको समझाया था हर्माफ्रोडाइट। किसके बारे में बात हो रही है, हर्माफ्रोडाइट यानी उभयलिंगी पौधे के बारे में बात हो रही है, या फिर जिसको आप और किस नाम से जानते हो यहाँ पर बाइसेक्सुअल फ्लावर यानी द्विलिंगी, द्विलिंगी पौधे के बारे में बात हो रही है। अब जब द्विलिंगी पौधा यहाँ पर है तो मान लीजिए कि एक पुष्प यहाँ पर इस तरीके से है, ठीक है, और इस पुष्प में यहीं पर ही क्या पाया जा रहा है, स्त्री केसर, और इसी में ही क्या पाया जा रहा है, पुंकेसर। तो पुंकेसर से जो पोलन ग्रेन्स यहाँ पर निकलेंगे, परागकण जो यहाँ पर निकलेंगे, वह क्या काम करेंगे कि यहाँ पर जो स्त्री केसर है उसको वहीं पर जाकर के निषेचन की प्रक्रिया कर देंगे, पॉलिनेशन वहां पर हो जाएगा, निषेचन वहां पर हो जाएगा, डबल फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया यहाँ पर होती है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे से हो रहा है। तो इसी वजह से आप देखेंगे कि यहाँ पर ऑटोगैमी और गिंथेनोगैमी नहीं होगा ज्यादातर, ठीक है। और इसीलिए जो आंसर यहाँ पर बनेगा वह क्या है, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है। वेरी गुड रोहित, बहुत अच्छे, ठीक है, क्लियर है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर what is the example of the climbing roots. अगर आप यहाँ पर क्लाइंबिंग रूट्स यानी कि च-, जड़ों पर चढ़ना, ये तो थोड़ा सा गलत लिख गया है, इसको आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग जड़ें किसे यहाँ पर कहा जाता है? चलो, और ये किसमें यहाँ पर पाए जाते हैं? चलिए फटाफट से इसका आंसर करिएगा, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होगा। और ये कॉपी पेस्ट मत करो बच्चों, प्लीज कॉपी पेस्ट मत किया करो यहाँ पर। चलो अब जल्दी से इसका आंसर करो यहाँ पर, कौन सा आंसर आपका यहाँ पर सही होना चाहिए। तो जो क्लाइंबिंग रूट्स होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो इसका मतलब होता है कि कोई यहाँ पर एक पौधा है, ठीक है, और ये बढ़िया सुंदर से यहाँ पर पत्तियां निकली हुई हैं, इस तरीके से पत्तियां निकली हैं। और अगर आप इन पत्तियों के नीचे की तरफ वाले हिस्से को देखो ना, तो नीचे की तरफ कुछ इस तरीके का हिस्सा भी यहाँ पर निकला हुआ होता है। और अगर मान लो यहाँ पर मैं एक लकड़ी खड़ा कर दूं तो ये क्या होंगी, फिर उसमें लिपट जाएंगी, है ना। तो अगर आप सभी कभी मनी प्लांट के पौधे के बारे में बात करते हैं, किसके बारे में, मनी प्लांट के पौधे के बारे में बात करते हैं, तो उसमें आपको क्लाइंबिंग रूट्स देखने के लिए यहाँ पर मिलता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है यहाँ पर कि भारत में पादप विकृति विज्ञान के जनक यहाँ पर कौन है? Who is the plant pathology, who is the father of the plant pathology in India? चलो जल्दी से इसका आंसर करो यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए चौदहवें का। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करके बताते हैं, बताइए फटाफट से। और इसका जो सही आंसर होगा वह क्या है यहाँ पर, एडविन जॉन बटलर। तो फटाफट से इसको नोट करेंगे कि जो सी ऑप्शन है वह बिल्कुल यहाँ पर हमारा सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं कि ऑक्टोपस किस वर्ग से यहाँ पर संबंधित होता है। ऑक्टोपस, और जितने भी बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए और जल्दी से इसका आंसर करिए। बेटा वैकेंसी बहुत जल्दी आएंगी अभी, ठीक है, अभी आएंगी वैकेंसी, अभी उस बारे में एएलपी की अगर आप बात करो तो अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं कि ऑक्टोपस की अगर हम बात करें तो यह किससे संबंधित है? मोलस्का से यह यहाँ पर संबंधित होता है। और यह भी ध्यान में रखना कि अगर आप पूरे जंतु जगत के बारे में बात करते हैं तो पूरे जंतु जगत में पहले नंबर पर कौन, आर्थ्रोपोडा, और दूसरे नंबर पर मोलस्का, यानी कि सबसे बड़ा जो संघ है वह है आर्थ्रोपोडा, सबसे बड़ा जो फाइलम है वह है आर्थ्रोपोडा, और दूसरे नंबर पर आता है मोलस्का। मोलस्का की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो जो मोलस्का होता है उसमें आपका सबसे पहले क्या आएगा, ऑक्टोपस, दूसरे नंबर पर आता है पर्ल ऑयस्टर, यानी कि ऐसी सीपी जो मोती बनाने के लिए यहाँ पर काम करती है। इसके साथ पाइला जैसे कि शंख और घोंघा की अगर हम बात करते हैं तो स्नेल, वो सभी आपके किसके अंतर्गत आते हैं, मोलस्का के ही अंतर्गत यहाँ पर आते हैं। और यह दूसरे नंबर पर, सेकंड, दूसरे नंबर पर यह सबसे बड़ा फाइलम होता है। तो इस चीज को ध्यान यहाँ पर रखना। नेक्स्ट, सरीसृप अंडे कहाँ पर देते हैं? अगर आपसे कभी यह पूछा जाए कि जो सरीसृप होते हैं वह अंडे कहाँ पर देते हैं, पानी में देते हैं, पानी के नीचे कीचड़ में देते हैं, भूमि में देते हैं, एक पेड़ के अंदर देते हैं, कहाँ पर यह देते हैं? चलो चलिए इसका आंसर करो यहाँ पर। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए? बताइए, फटाफट से इसका आंसर करिएगा। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाना चाहिए? तो सरीसृप अंडे कहाँ पर देते हैं? पानी में देते हैं, पानी के नीचे कीचड़ में देते हैं, या फिर भूमि पर देते हैं, या फिर पेड़ में देते हैं? तो आप क्या देखेंगे कि जो सरीसृप होते हैं ना, ये क्या करते हैं कि जब इनको रिप्रोडक्शन करना होता है तो ये सभी पानी की तरफ़ भागते हैं, ठीक है? और पानी में जाकर के यह क्या करेंगे? मैटिंग करते हैं। ब्लू कलर का खून होता है क्या जी? रसगुल्ला जी होता है। ब्लू कलर का जो खून होता है उसको साइनो ग्लोबिन कहा जाता है, हीमोसाइनिन, सॉरी हीमोसाइनिन कहा जाता है, और ऑक्टोपस में आपको हीमोसाइनिन मिलता है, ठीक है। चलिए, तो आप बताएँगे कि उनकी जो मैटिंग होती है वो कहाँ पर होती है? पानी में होती है। लेकिन उसके बाद मैटिंग मतलब जहाँ पर मेल और फीमेल दोनों मिल रहे हैं, मिलाप कर रहे हैं, फिर फर्टिलाइजेशन हो रहा है। पर वो अंडे कहाँ देंगे? तो अंडे वह कहाँ पर देते हैं? जब वो वापस आ जाते हैं। अंडे देने के लिए वह क्या करेंगे कि जो भी यहाँ पर पानी वाला हिस्सा है उसके किनारे या आसपास वह अंडे देते हैं, मतलब भूमि में अंडे देते हैं वो वापस आकर के। और इसीलिए जो आंसर बनेगा वह क्या है? सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही है। तो मैटिंग करने के लिए पानी की जरूरत होती है उन्हें, लेकिन अगर आप यहाँ पर देखो कि अंडे कहाँ पर देंगे तो आप देखो ना मगरमच्छ के जो अंडे होते हैं वो पानी के बाहर होते हैं, सांप के जो अंडे होते हैं वो पानी के बाहर होते हैं, कछुए के जो अंडे होते हैं वो पानी के बाहर होते हैं, फिर उनसे वो छोटे-छोटे कछुए के बच्चे निकलते हैं और फिर वो समुद्र में जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक पक्षी की विशेषता है? इनमें से कौन सा यहाँ पर एक पक्षी की विशेषता है? चलो चलिए से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए फटाफट से। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। दूध का रंग सफेद क्यों होता है बताओ? बताया तो है, प्रोटीन होता है केसिन नाम का, इसी वजह से सफेद होता है। बच्चों पढ़ा, डेली क्लास में आओ। आंसर की अगर हम बात करें, इसका जो सही आंसर बनेगा वह क्या है? सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, क्योंकि जो बर्ड होता है वह कैसा है यहाँ पर? वार्म ब्लडेड होता है, यानी कि यह गर्म रक्त तापी वाला कशेरुकी प्राणी यहाँ पर होता है। और साथ में आप देखेंगे कि फोर चैम्बर्ड हार्ट इनके अंदर यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो मैंने आप सभी को पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो चलो फटाफट से इसका आंसर करो कि अगर हम फिश के बारे में बात कर रहे हैं, मछली के बारे में, तो मछली के अंदर कितने चैम्बर्ड हार्ट देखने के लिए मिलता है? दो कक्षीय हृदय, टू चैम्बर्ड हार्ट देखने के लिए मिलता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एम्फीबिया के बारे में, यानी उभयचर के बारे में, तो उभयचर के अंदर कितने कक्षीय हृदय देखने के लिए मिलता है? तीन कक्षीय हृदय देखने के लिए मिलता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे रेप्टाइल्स के बारे में, यानी सरीसृप के बारे में, तो सरीसृप के अंदर कितने कक्षीय हृदय देखने के लिए मिलता है? थ्री चैम्बर्ड, तीन कक्षीय हृदय देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। लेकिन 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 रेप्टाइल में अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर क्रोकोडाइल परिवार के बारे में, यानी मगरमच्छ परिवार के बारे में। तो जो मगरमच्छ परिवार होता है उसमें कितने चैम्बर्ड, उनमें कितना देखने के लिए मिलेगा? तो चार कक्षीय हृदय आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो मगरमच्छ और मगर और घड़ियाल यानी क्रोकोडाइल, एलिगेटर और गैवियलिस, इनमें आपको चार कक्षीय हृदय देखने के लिए मिलता है। फिर हम बात करते हैं बर्ड्स, जिसको एव्स या फिर पक्षी कहते हैं। पक्षी में कितना मिलेगा? चार कक्षीय हृदय। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर मैमल्स के बारे में, यानी स्तनधारी प्राणी के बारे में। और जो स्तनधारी प्राणी होते हैं इनमें कितना मिलेगा? चार कक्षीय हृदय आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। क्लियर है? समझ आ गया? मनुष्यों में कितना मिलेगा बच्चों? मनुष्यों में चार कक्षीय हृदय आपको देखने के लिए मिलेगा। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हैं जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक जरूर कर देंगे। डेली शाम को चार बजे मेरी क्लास होती है तो उसमें आप लोगों को जरूर आना है, ठीक है। और ये है आप लोगों का आज का होमवर्क, ठीक है। तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका यहाँ पर, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया सभी ने, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जितने भी बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं सभी का मैं यह होमवर्क देखूंगी। जो बच्चे यहाँ पे गलत बताएंगे उनको सही कराया जाएगा और जो बच्चे यहाँ पर आंसर नहीं देंगे उनको कल पड़ेगी डांट। तो इसीलिए सभी बच्चे जरूर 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 तिलचट्टे में तेरह, ठीक है, तिलचट्टा यानी कॉकरोच में थर्टीन चैम्बर, तेरह कक्ष हृदय आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है। साथ में ही ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताना कि आपको यह क्लास कैसी लगी। कल मिलते हैं फिर से शाम को चार बजे। Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।